बहुत अच्छी तरीके से पूजन हुआ और अब जो शुब एक फल होता है हिंदु धर्थ के अनुसार नारियल जिसके इस मंच पर जो आपी हमारे प्यारे भाई कुनाल जी हैं उनके हातों से शुब हातों से ये नारियल फोड़कर हम स्वागत करेंगे सभी जो देख से हूं हूंский दनी कृमत गया कि वांच की ऊटोने जो शुब एलिए जो अटनार्यों यदि नुनल के आग्णयु संसी मोर्य जों भावैं यहां तो हिसका धैना हिना अशोर शुदीजल कींगे, बुस्टेसे बंसंसे नंघ МУЗЫКА और बंसक्ते आप न जो है. सब्सक्राइब सुष्ण 2. 1.. 1.. 1.. 2.. 1.. 2.. 2.. 2.. 1.. 2.. किसा हूँ नहीं बहुत स्वागत है इस अपने पंकर जी का अब इस मंच के प्रेक्शन इस महफिल के बहुत Viv DE رच के लिए अपने इसमायी फैस के साथ आचुके हैं और जैसा है कि मैं वी पत्रश्च बाoft मानती है ने आप समझ गया होगे शादी नहीं होगी है मतला ऐसा आप अच्छा ने तो खुष नसीव है ना अच्छी बात अच्छा यह या तभी मैं सोचू कि यह आदमी हस क्यों रहा है यह आदमी शादी के बाद जती हुसते नहीं और मैं चाहूंगा कि हमारे इसके बाद उपेंद्र शर्मा जी उपेंद्र शर्मा जी आपकी उपस्तिती भी हमारे लिए अनिवारे हैं और आप इस मंच पर उपस्तित हो राजीश तरपाथी महादे और साथी साथ सुमन चौबे जी आप भी मंच पर आजाएं और साथी साथ हमारे मुशिक डिरेक्टर महादे धनंच मिश्रा जी प्लीज आपका भी हमें यहां पर आगमन अच्छा लगेगा पर जोड़ताता ही हुई शाहिए और आप देख पा रहे हैं कि फिल्मी जगत के वो सारे सितारे जो हमेशा भोजपुरी फिल्म को एक उचाई पर पहुंचाते हैं वो इस मंच पर आ चुके हैं और यहां से कुस्प गुच्ष देकर हम स्वागत इनका करेंगे और इसके बाद फिर हमारे अम प्रकाश्टि के लिए प्लीज वेलकम और हम सब के जाने पहचाने आजये अजनभी जी प्लीज आप भी मंच पर आजाए कहने के लिए अजनभी लेकिन सब इन्हों इहें पहचानते हैं इनके काम को जानते हैं प्लीज कम अन्देश्टीज और जो हमारे बनारस की धर्दी से आए हुए है गुरु जी प्लीज आप भी मंच पर आजाए जोड़ता कालिया हुई शाहिए इनके लिए और अब हम इहें श्राइना जी और यहां से हम आप सभी को जो आप अपना कीमती सबे निकल कर इस मंच पर उपस्प्रत हुए है साथी साथ मैं गुजारिश करूँगा सीमा जी सीमा सिंग जी प्लीज आप ही मंच पर आजाए कानुदा प्लीज कम लंडे स्टेश वेलकम सर वेलकम बहुत बहुत स्वागत है आए मशहूर जो हस्तियां जो मशहूर हस्तियां है इस मंच पर उपस्थित हो चुकी है हो चुके हैं और अब हम इवेदन करेंगे कि इन्हें सम्मानीत जो पुष्प गुच्छ देकर करेंगे हमारे लीजेंड एक्टर श्रुमान कुनाल सिंग जी प्लीज कम ओंडे स्टेश की बभी हैं जो और ना कालिया होनी चाहिए और इन्हें भोष्पुरी जगत का हम भिश्म अप्पितामह भी कहते हैं तो एक बार इन्होंने जो भोष्पुरी जगत को लंपी पारी खेली है उनके लिए तो फिर से तालिया फिर से एक बार जोड़ा तालिया होनी चाहिए और इसमें भिश्म पितामह का किरदार मुकेश खंणा साब ने निवाया था और भोष्पुरी जगत के भिश्म पितामह आप हैं तो अगर मुकेश खंणा साब इन्हें बोलते तो कैसे बोलते मैं छोड़ी सी वाते इसके बाद सर आपको आप सरको सुनें यह भिश्म पितामह बोलते देखो अर्चुन आज के इस महफिल में मैं भिश्म पितामह नहीं आज के भिश्म पितामह है कुनाल सीजी तो चोड़तार तालिया होनी के बार श्रुबार है दोस्तों मुझे भिश्म पितामह बनने ना कोई शौक में जूरी और किसी भी कलाकात ने जिस रूप में संबाद बोले हैं अगर उसको दूसरा कलाकात कुछी और अंदाज में बोलता है तो उसको मिमिकरी कहते हैं इसलिए मैं उनके समान में ऐसी कुछ साफी नहीं करना चाहता हूँ आप सब लोग यहां आए ये मुझे इस बात का एसास दिलाता है कि मैं अकेला नहीं हूँ मेरे साथ ये पूरा परिवार है और इस परिवार की शक्ती से हम बहुत कुछ करेंगे ये कहना कोई अपनी तारीफ नहीं है लेकिन बहुत जदोज़द और लडाई करके भोजफुरी सिनेमा को इस उचाई तक पहुचाने में तो मैं थी एक छोटा सिपाही बनके लडाई लडा और जब भोजफुरी के उचाई को देखता हूँ तो ठीक मैं अपने आपको उस जिसान की तरह पाता हूँ जो छेत की मेर पर बैठ कर जिसने कभी पत्थ चुनके तो उस बंजर जमीन को खेती के लायक बनाया हूँ जब लहलाता फसल वहां देखता हूँ तो इतनी ही खुशी होती है जितना भोट्पुरी दस्टी की सुचाई को देखता हूँ मैं मा पितमरा विंच के दो नौजवान रोहित जी और पंकत जी को दिल से आशिरवाद देता हूँ बहुत बड़ा सपना ले कि ये आए हैं और इनके जज़बात को मैं इस शेव में बोलना चाहूंगा कि दिल में अभी आख बाकी है बहुत कुछ करने का अर्मान अभी बाकी है हमने तो अभी नापी है मुठी भर जमीन मेरे लिए तो सारा आस्मा भी बाकी है इन दोनों जवानों के आखों में वही खुआप देखता हूँ इस फिल्म में और उसको यही शिच्छा देता हूँ कि बहुत मेहनत लगाना चुकि जनता के दिल में जगह पिठाना इतना आसान नहीं होता मैंने अपने 37 स्वर्ष के भोजपुरी सिनेमा के कैरियर में बहुत लोगों को आती और बहुत जाती को देखा है मेहनत करना बैभार अच्छा बनाना बनाए रखना जमीन पर अपने पैल को हमेशा रखना इश्वर्ष तुम्हें बहुत सफ़ता देंगी और मैं आशिवात के साथ शुक कामना देता हूं के साथी कलाकारों को सीमा जी है आँ अजय जी बहुत अच्छे गायक धनेंजय वाबू संगीत इस फिल्म की खुबशूरती जान डाल देंगे बहुत सारे और माही हीरोईन तनुश्री शार के शूटिंग करें नहीं आपाई है तिलोगी जी कैमरा मैं नगेंदर आर्ट डिपार्टमेंट बिरेंदर ये सारे तमाम तक्नीश्यनों को मैं दिल से आशिरवार दिता हूं कि आप लोग एक परिवार की तरह पन किये पंकज रोहित आप सब मिलके इस फिल्म को सफ़र बनाएए अच्छी फिल्म बनाएए परिवार को लाएए जो आज व्रोश्पूरी सिनेमा में हमारी थर्गी माँ बहने जब मैं नायक था गंगा किनारे मुरा गाउं दुल्ह गंगा पार के 75 हपते फिल्म में चलती थी और वो सिर्फ मैं लाएए देखती थी हमें फिर से वही दौर लाना होगा तभी स्पुछपुणी की जिन्देगी बचे की और भी सिख्टुजब कर्यान लाएए थी बड़े मिर्माता भी आशिर्वाद दिने आए हैं राहु जी संध्य पटियाला चिंगारी है तूफां है उसके बारों में कुछ बोला जाए बहुत पंद है तो बहुत बप नहीं दूँगा दिल से आशिवाद देते हुए बस इतना ही कहूँगा कि चल्द हमारी सम्मानिय निर्देशक हमारी फोज़पुरी दस्टी के यहां है अमर खान साहब है दूसरे प्रडूसर मनोज जी है बहुत सारे ऐसे गुणी टैलेंटेड लोग है जो दिल में एक तुफां लेके भोज़पुरी के को आस्मान तक पहुंचाना चाहते हैं मैं उसे गुदाजिश करूँगा कि अपने टीम में कहीं छोटी सी जगद मुझे भी दीजियेगा साथ रहके तुछ अच्छा करें जाता है इस फिल्म के जीता है और आप जगदीश शर्मा जी जोरदार ताली हो आदाश सिंग यादव जीता और उन्हें समाने कर रहे हैं जगदीश शर्मा जी बहुत बहुत स्वागत है सर और साथी साथी वर्फर से जगदीश जी स्वागत करेंगे हमारे प्यारे भाइट पांग पर चौबे जी का जो इस फिल्म के निर्माता निर्देशक को हैं ही साथी साथ अच्छे एक्टर भी और जैसा कि मैंने आपसे बताया था इसका इन्होंने फार भार्पूर फाइदा भी उठाया दो दो हिरों के साथ हैं बहुत बहुत शुक्रिया अरे में तो इस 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 अब मैं अब मैं हमारी कुर्यग्राफabor महोदे को और हुई आ इ hanno ने ही जो डांस को इकानी को डांस का रूप दिया दयाता है हुए ने इस फिल्म में तो हम ये सबहरे ॥े वहारे स्टारे का scrut हैं जो इस इस फिल्म में एहम भूमिका में नजर आएंगे और इनकी एक्टिंग बतल या फिल्म आपको बिल्कुल देखने को मिलेगी जो आप लोगों के आशिरबात से आप लोगों के प्यार से सुपर डूपर हीट हो हम ऐसा ही विश्च करते हैं और चाहूंगा एक पर फिर से इन संदर तिंकर इस्त्रिनाय नां सरवांग भू शाड़तां नीला आस्मादुतिमास पाददसगां शेवे महा कालिगां हम पंक से नहीं होसलों से उड़ा करते हैं तो यह तो नहीं पंक जड़ों है तर इंकी पूरी टीम कि आज एक खुशकभी दे रही है कि इस फिल्म की शूटिंग खतम होने के तुरंट बात दूसरी फिल्म की भी शूटिंग छोड़ करती जाएगी एक जोड़ास आई और वो फिल्म है वो फिल्म है हम है बनारस के फारीरा प्रॉप्राइडर भी दोश्वकिन बच्चों गाशिवाद के लिए तो बहुत मैंने शुवाद को पुनाजी से ही थी और जब पहली पिक्चर की तो इनका अशिरवाद मिला था हमें और आज करते-करते सवासों पिक्चर की लगबल है और इनके अशिरवाद के कारण ही वह भूश्पूर इंदस्ट्री चल रही है तो हम लोग चाहते हैं कि इनका हमेसा करते हैं करते हैं और गाउं को सवारनी की कोशिश करता है और यहां जो पॉलिटिक्स है चाहे वो कास्ट की हो चाहे वो आशाओं की हो आकान्शाओं की हो यार जो वहां के ठेकेदार शाय धर्म के हो या किसी के वो इसको कुचलना चाहते हैं किस तरह यह लड़का लड़ता है अपने साथियों के साथ और जीता है कहानी इसकी है अधर से एक और फिर्म का अनौस्ट है जीजीजीजीजी जीजे इसके बारे में में बहतर बता एंग आप अब वो पोस्ट प्रडक्शन में चली गई है फिल्म, हम चाहरें की जल से जल उसको प्रदर्शित करें, नारी सस्थिकरन पर है तहानी, आज औरत करने से कंधा मिला के नहीं, आगे ही बढ़ गई है और अच्छी बात है, उसी चीज को हम सलिब्रेट करने इस फिल्म को, अच्छा अच्छा, क्योंकि इससे पहले हमने तेरेजे से यारगा किया था, बिल्कुल वो मेरे उपजिट नहीं थी, लेकिन सेट पे थे हम एक साथ, काम करने का तरीका अच्छा है, सलिका अच्छा है, और खुबसूरत तो है है, अभी लिए तरी भी अच्छी है, अभी हम करने वा फिल्म है, चौबीस या पच्छेस को हमें कोर महरत करेंगे, तो आप लोग की दूआ और आशिरवाद की ज़रूत है, अगर शीर होली आने वाला है, क्योंकि करने का प्रिपरेशन कोई तैयारी प्रिपरेशन नहीं, लेकिन मैं शायद होली नहीं मना पाऊं क्योंकि मैं श कि आपको मजा है, अब भांग से थोड़ा दूर रही होगा, इस बार, लेकिन मैं शुरूमात हो रही है, आपकी क्या कहना चाहेंगे, सबसे पहले, सबसे पहले ये कहना चाहोंगी, जो जितने भी मेरे दर्शतों हैं, उन सब को माही की तरब से नमशकार, और जो भी हूँ आप लोग की प्यार की वज़िसे आज मैं यहाँ पे हूँ, तो आज जो फिल्म आपकी आपकी इस फिल्म लोग में शुरूमात चाहेंगे, माही बताएंगे कुछ इस फिल्म में किस तरदा चाहेंगे, अच्छली मुझे नहीं बताया गया है, कि मैं क्या कर रही हूँ, हा आज जो फिल्म लोग में की ओर रही हो? माही खान की तरफ से मतलब अभी मेरी मोवी आई थी राधा टू जो आप लोग ने बहुत पसंद किया था उसकी तरफ से हादिक शुक्कामना है आप सभी को फुली का थाइंके सो मत देखे ये फिल्म मैं इन दो नौजवान पंकज और रोहित के जजबात को सलाम करता हूं और मुझे लगता है कि सच मुझ भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए बहुत कुछ अच्छा करना चाहते हैं लड़नी होगी इनको मौजूदा बेवस्था से ये भी मैं जानता हूं ल होसला अवजाई करता हूं जरूर लड़िए और हम हैं बनारस के भईया पूरी तरह बनारस शेहर की प्रिश्ट भूमी पर आज की समस्या आज के नौजवानों की समस्या आज की सामाजिक समस्या को लेकर ये फिल्म बनने जा रही है उसी तरीके से ये जो पहली फिल्म है इस फिल्म में भी उन्होंने जो हमारे समाज में बेटी और महिलाओं के साथ जो जो जल्म हो रहा है उसके खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश है तो हम ये दो टाइटिल से ये जरूर दर्शकों को बताना चाह रहे हैं कि कहीं न कहीं हम समाज से जुड़े हुए उनकी समस्याओं को लेकर ही फिल्म बना रहे हैं ऐसा नहीं कि हम आई लव यू डार्लिंग ऐसी कोई फिल्म हम बनाने जा रहे हैं और वैसी फिल्में भी बहुत मनुरंजक हो सकती हैं जिन्दगी में हर इनसान के उतार चुड़ा चड़ाओ रहता है लड़ाई रहती है और समस्याओं तो बदली नहीं है पचास साल पहले भी भूरून हत्या था दहेज ब्यवस्ता थी राजनीतिक दवंगई थी बेरोज दूस्गारी थी अमीरी गरीबी की लड़ाई थी लेकिन जो आज के परिप्रेक्ष में जिस तरीके से हम इन समस्वाओं को देखते हैं इन दोनों फिल्मों में उसी रूप से उसी रफ्तार से फिल्मों के संदेश दिया जाएगा तो क्या दोनों फिल्मों में एक समाज को वो कुछ दे समाज को बताए वैसे तो सब लोग जानते हैं अच्छाई क्या है बुराई क्या है अच्छा कौन है बुरा कौन है लेकिन एक संदेश देना हमारा करतव वे हमारा धर्म है इसलिए हम हर फिल्मों के जरीए एक संदेश देगा देखिए इस फिल्म के निर्माता पंकज और रोहित इन दोनों को दिल से आशिरवाद देता हूँ चुकि जब ये दोनों मुझसे पहली बार मिले तो मैंने इनके दिल में एक तूफान देखा कुछ अच्छा करने का एक जजबाद देखा तो मैं मैंने सोचा कि इस दो नौजवान को मदद करनी चाहिए ये एक अच्छी फिल्म बनाने जा रहे हैं और ये सच है कि आज हमारे घर की माँ बहने हमारे सिनेमा से दूर हो गए है तो इन दोनों नौजवानों का ये प्रियास है कि बेशक हम चांद पर चले जाएं लेकिन हम अपनी दिती रिवाज और संसकार को नहीं भूलें तो ये दोनों नौजवान जो हैं ये पंकज ये ये ही सपना लेके ये बच्चे काम कर रहे थे और मुझे लगा कि नहीं जो लड़ाई मैं लड़ रहा हूँ उस लड़ाई के ये नौजवान सिपाई हैं इसलिए इनकी मदद करनी चाहिए और बहुत अच्छी फिल्म बना रहे हैं और सिर्फ कहने के लिए पारिवारिक फिल्म नहीं है ये ये सचमुच आठ वर्च की उमर से लेके 80 साल की दादी के साथ भी फिल्म देखी जा सकती है लेकिन पुरी तरह मनुरंजग हम कोई भाशन नहीं देने जा रहे हैं इस फिल्म में एक मौजूदा एक रफ्तार के साथ परिस्थिती में फिल्म बनाते हुए एक साफ सुत्री अच्छी फिल्म बनने जा लेकिन देखिए बेटी महिलाएं ये जो आज हमारा समाज इनको तिरस्कार कर रहा है वो सचमुच अगर हम ईष्वर की अराधना करते हैं और ये पूजा करते है तो इनका महत तो हमारी जिंदगी में है तो ये बच्ची के सशक्तिकरन महिलाओं के सशक्तिकरन की फिल्म है और एक काफी समस्या हैं जो आज हमारे समाज में हैं उसके लिए दो नौजवान लड़के कैसे लडाए लड़ते हैं और समाज को बतलने का प्रयास करते हैं इस फिल्म में यह संदिश दिये जाए टमाम भुठपुरिया लोगन के हम खुली के शुप्ताना देता नहीं, खुब रंग खेला, खुर अबीर खेला, और हर बार यह कहा शान से कि हम भोजपुरिया हैं। जहां तक मेरे को लगा, हमारी संस्कृति खत्रे में पड़ी हुई है। सब एक साथ बैटके इस पिक्चर को देख सकते हैं, इतना मैं आप से वादा करता हूँ, आपको पूरे भारत वर्स में जितने भी हमारे भोजपुरिया समाज हैं, यह फिल्म किसी को निरास नहीं करेगी। और मैं सब से चाहता हूँ, कि सब इस फिल्म को आसिरवात दे, मापितामरा प्रोडक्शन की टीम को सब आसिरवात दे, ताकि हम भविस्ते में भी इस से भी अच्छी अच्छी पिक्चर लेके आ सकें और अपनी संस्कृति को हम बचा सकें। मापितामरा प्रोडक्शन में ये एक नहीं शुरुवात है, अभी तक हमने भोचपुरी फिल्मों में देखा कि जनरली भोचपुरी में होता है, जब हम पूसते हैं कि से भोचपुरी में जाओगे, तो बोलता है रहे क्यों जाना या, क्या करना, क्या नयची देखने को मि एक अलगी चीज़ की मतलब लोग परवारिक उसका नहीं समझ का पाते हैं, संकोच करते हैं कि अपने परिवार के साथ, हस्बेट-वाइफ के साथ, दादा-दाधी के साथ जाए, ना जाए, बाट हमाई जो फिल्म है, सद्नौसाथ नहीं है, सद्दूना हमार, इस फिल्म क आप इंजॉय कर सकते हैं परिवार के साथ और इसके साथ ही है जैसे कि हमने बताया अनॉस किया हमारी अगली फिल्म आने वाली है हम है बनारस के भाईया तो इतने ही कहना चाहूँगा दोस्तों आप हमारी फिल्म को बहुत इंजॉय करेंगे और मापितांबरा प्रोड़क्शन में आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ और में उन सभी बैस्ट ऑपरचौनिटी ने दी है और सबसे वड़ी खास बात है कि यह फिल्म बहुत ही पारिवारिग है और मैं शेकेंड टाइम कुनाल जी की साथ गाम करूंगी इस्से पहले वैंक सेरियल किया था उनके साथ और सबसे माइंड ब्लोईंग है कि यह मेरे गाव में सूट हो रही है और मुझे बहुत माज़ा रहा है और मैं इसमें एक बहन का रोल प्लेकर रही है आप क्या नमस्कार मैं साइना सिंग और मैं इस पिल्म में साइके लिडू पंकर जी क्या क्योंकि रोल बहुत ही बहतीन है मुण बहुत बहता है और में वुठ हैं सबको कुंग्रेट करना चाहती हूं और में उनके साथ काम करना चाहते हूं क्यूंकि आप भी जानते हैं वह कितने अच्छे सिंगों है और भोषपूरी के सलमान खान है तो आपकर नहीं कोई बुराई नहीं है मैंने कब बोला कि उनमें बुरा ही है वो शारुक खान है तो शारुक खान के साथ भी काम करेंगे ऐसा तुमेन बोला नहीं निरहुजी दिनेश लाल यादाओ परफेक्ट एक्टर परफेक्ट डांसर वो छोड़ी चीजों में एक दम परफेक्शन घूंडते हैं तो आपको आमिर खान तो यह है तो बच्चन चली मेडम आपकी पसंद कोन होता है वोच्पूरी में रभी किशन ऐसा क्यों ऐसा क्यों को कहते हैं वह बिहारी वह जो मदर्वाली बात होती है उसमें है जिए को यह वाल है यूपी बिहार का चोली और दावन का साथ होता साथ आप यह आप दोने इस फिल में हो तो दोनों को लेकर कोई ऐसाँ सिन एक जगडा करते हो यह कोई तो अगर जगडा भी करेंगे तो प्यार से करेंगे किस तरह कामना तामना हुआ इस पर दोनों का जगा है आई थिंग मेरी इंट्रिया अफदार इन से पहले होती है मैं जो सुसील इंट्रिया मेरा रूल इक हमारी लडाई नहीं होता है इंट्रिया मेरे यह एक जगडा भी होता है फिल्मों कि नहीं होता है वैसी ने यही रिट्वेस्ट है कि बहुत अच्छी फिल्म अभी अच्छी हमारी यॉनेट है उसके लिए थैंकि सो मच पंकर जी और कासकर कुनाहल जी को कि उन्हों नो मुझे अपॉर्चुरिटी दी है और हम लोग बहुत मिलके अच्छा काम कर रहे हैं इस बार कोई वह होते हैं कि भोजपूरी में एक लॉबी में काम होते हैं इस बार ऐसा कुछ भी नहीं है यह तो नहीं बोलते इंडस्ट्री को चेंज कर देंगे हां पर थोड़ा बैतल जरूर करेंगे इसके लिए आप सबक हैं जो हमारी बोजपूरी की जो मिट्टी की खुश्बू है जो अलग तरीके से लोग प्रेजेंट करते हैं बट इसमें जो रियल खुश्बू है वो दिखाई जा रही है तो प्लीज आप लोग फिल्म देखे और सपोर्ट करें ताकि हम लोग बोजपूरी को थोड़ा हा प्लीज में हुई है एक तो उन्ही के हम प्रडक्शन के फिल्म है पुणाल भिया बना रहा है और एक रवीब भूशन की फिल्म थी हमारी तो यह दोनों फिल्म मैंने किया है बड़े टेलेंटिड कलाकार है और उनको लेकर फिल्म बननी चाहिए फिल्म इंडिस्ट्री में कि ने कलाकार आने चीए और कासकर के हीरो जो है आज के डेट में इंडस्ट्री की हीरो पोने चीए जादा तर इस इंडस्ट्री में आ गये हैं और बस यही कहूंगा बहुत बहुत बदाई देना चाहूंगा हाँ कहूंगा कहूंगा यह कीवा फिल्म मेरे लिए बहुत प्रतिक्षित फिल्म है अप्धी प्रतिक्षित फिल्म है जिसको बूल सिकता हूं डमरु इसलिए भी खास है मेरे लिए कि मेरे अभीने करियर में जो परिवर्तन हुआ है मेहंदी लगा के रखना के बाद उसमें एक और मजबूत कड़ी है ये मैं पॉजिटिव रोल किया कॉमेडी किया अब ये एक देवत्तो वाला रोल जिसमें देवता ही सीधा बना दिया गया तो मैं इस रोल को ले भगवान शंकर की कहानी है तो उसको नए परिवेश में आज की अधुनिक परिवेश में इंटेटेन्मेंट के साथ पेश किया गया है जो हर लोग के जंजन के मन में ये कहानी समाहित है मुझे लगता है कि ये फिल्म जितनी अच्छी बनी है उतना ही अच्छा है इसका रंगों से सरा वो जाते हैं तो निश्सित ओर पर रंगों से सराव और हो हम सरा वह इन अपने बच्छमन में रंगों से बहुत सरावर होते थे लेकिन अपने रंगों के चक्कर में दूसरों का जीवन बदरंग ना करें मतलब कहने का ये है कि होली ऐसी खेले जिसे लोगों को हर्ट नहीं हो मतलब रंगों में ऐसा कुछ केमिकल मिश्टर ना करें किसी जानवर पे खास करके जो लोग रंग डालते हैं खास के डॉक्स पे वो कबुतर पे किसी चिडियां पे उनको आप फ्लीज इससे बचा के रखें क्योंकि हम इनसान तो अपने रंग को धो सकते हैं लेकि जानवर के स्कीन को ये रंग बहुत तकलीब देता है उसको तरहतर की बीमारियां हो जाती है और जानवर मर जाता है तो किसी के मौत का कारण ना बने अपना रंग खेले अपने उनमाद में रहें लेकिन जानवरों की सुरक्षा को करते हुए देखते हुए चुकि वो बेजुमान बोल नहीं पाता है हम तो बोल लेते हैं और अपनी खुशियां जाहिर कर लेते हैं लेकिन वो अपना गम भी जाहिर नहीं कर पाता है खुद में तड़बते रह जाता है तो बद्दू आना ले उपर वाले की बनाई हुई चीज वो भी है वो भी एक जीव है उसमें भी एक जीवन बसता है बस यही कहूंगा होली खेले मजे ले लोगों को खुश रखे पस सबसे ज़्यादा एस्पेशली मैं आप सबसे अग्रा करूंगा कि जानवरों को आप तकलिप ना दे तरह जीज तक जीज आप नहीं कि अपने अपने प्रेशली और यहार कहां और इस वेरी गुड़ एक्टर और बहुत गुड़ युमन बिंग करूंगा कि उस्वक्त मैंने पापा की तेथ ही और वो जिस तरह से आके मुझे गरे लगे ते मुझे आज तक याद है और मैं यही कहूँगा कि उनको मेरे तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद बहुत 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 शुक्रोजार हूँ और मैं यही कहूँगा कि उनको बहुत बहुत आशिश बहुत बहुत उत्यार कि ये फिल्म साथ ने भाईया सजना हमारे बहुत बड़ी हीट हो और वो खूब नाम कमाया और इसका सिक्वल भी बना सर मेरी अभी आने वाले फिल्म है डमरू जिसका ट्रेलर आप लोगों ने देखा होगा और उस फिल्म का मैं विलिन हूँ अर मेरे फिल्म का और उसमें मैं जमीन का सौधा करता हूँ और बहुत ही अद्बूत कहानी है कहूँगा कि अब तक ही भोजपूरी में मेरी best of the best story है और मेरा best of best role है, बहुत ही अच्छा रोल है, उसमें तो मैं चाहूँगा कि आप सब प्लीज ये फिल्म देखिएगा, इसके बाद लोहा पहलवान है, सौगंध है दो ताई को रिलीज हो रही है, दीरिज जी के साथ, इसके बाद दुलिन गंगा पार्क की है, इसके बाद ना की फिल्म बनी है, बैसिकली सब बिहार क्रिकेट, तो प्लीज आप तो सब ये सब फिल्म देखिए, होली की बहुत बहुत शुब कामना है, खुब अच्छे से होली खेले, एक दुसरे से मिलन सार का रण, दुसरा नाम है होली, और मैं यही चाहूँगा कि सब लोग अच्छे से दूर रहे, ऐक्च्छली मिज़े आठिटिशल स्कलर से थोड़ी नफरत है, तो प्लीज आप सब भी आठिटिशल स्कलर से दूर रहे और अभी गुलाल से खुब होली के बहुत बहुत पीछे नाम है साथ निभाईया सजनवा हमार, फिल्म की मुहरत है अच, देटें अर भोझपूरी के महा नायक के बेटे अकाश जी की फिल्म है मेरा सवभाग्य है कि मैं इनके साथ इसके पहले वाली फिल्म में भी थीन दिन काम किया। और बाद में डेट के नहीं होने के वज़े से इस फिल्म से मैं भॉनचिते रहे गया। और इस फिल्म में भी मैं इन से यही रिक्वेस्ट करूंगा आगर मुझे रखते हैं तो छोटा रोल दे हैं एक फिल्म आपके बड़ी बहुत अर्चित है बिल्लू उस्ताद जिसमें आप उस्ताद बने हैं बाकाईदा कुछती सिखाए मैं एक सर पूछता था कुछती लड़ेंगे कुछती लड़ेंगे च्या उसके बाद आपने फिल्म करना निजए डिसाइट किया नहीं बिल्लु उस्ताद जो फिल्म है यह फिल्म हिंदी फिल्म है और इसमें एक बच्चे के उपर अधारी कहानी है उसमें आनात बच्चे जो होते हैं अनात आश्रम में बच्चे आते हैं और उनके साथ किस तरह की घटाय घटी है क्या क्या होता है उनके साथ इस पर अधा होली की सुबाँम नाजीं आप सबी चैनल के डर्श Machtोंar है होली का लौधी मुझा है होली का अगल्गी रिजुआयए होली आपने मीत्रों के साथ अपने भाई पहनों के साथ होली तपा के साथ सब के साथ फेरे जा सकते है तो होली जरूर के लिए खुब रंग उराइए, खुब गुलाल उराइए, खुब कीचर और धूल मिट्री सब उराइए, लेकिन ध्यान रखिए कि आपके किसी भी अक्टिविटी से किसी दूसरे को तकलिप ना हो, इसलिए होली की बहुत आरे शुब कामना है होली जरूर के सब्सक्राइए, खुब कामना होली जरूर के सब्सक्राइए, आपके एकदम प्योर फोक गाउटी चीज, घर गाउओ का चीज, आपन खास खाटी माटी का जोन चीज बटे, कहाने में भी, गाना में भी जिसन हमने के सुना तनी, कहानी भी सुना तनी है बहुत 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 बहातरीन बटे, लव श्टोरी बटे, और एकदम घर का चीज जलोन अपन घर में घटे गहना घर गहत consig, ट्र आिच्टना, विसन स्कृरीन प्लीटे और एक बिशएस बात हम बताई है रोगा कि एकर जे स्टोरी स्क्रीन प्लेग लिख ले बटे कपिल मोनी पंकर जी हमनी का जब बहुत छोट छोट रहने जा तब उन गाना लिखत रहें और बहुत बहुत बेहतरीन राइटर हुए और आज उनका कलम से जब कुछ चीज निकली तो हुआ समझ सकता है कि गावटी चीज फिल्म में नव गात मपटी ईटम और नव गाना है और एक अलग तरीका का अईसन घटना घटता कि जोने को कुछ चीजें ताना बाना जानों कर बुनल गिल बटे बहुत बेतरिन हुई और हमके विश्वास बटे बाकी तरुवा सब सामने जबाई तरुवा देख़े करें बहुत बहुत शुक्रिया और जी कल 19 तारिक को थामे विद्यापीट के कुलपती महोदय, प्रती कुलपती महोदय, कुल सचीव महोदय ने मुझे मेरी छोटे से योगदान को मद्दे नज़ा रखते हुए, ध्यान में रखते हुए, उन्होंने इतनी बड़ी उपाधी मुझे सौपा, इसके लिए मैं सबका तहे दिन से शुक्र गुजार हूँ और मैं शुक्र गुजार हूँ मेरी जनता का, मेरे दर्शकों का, मेरे स्रोताओं का, जिन्होंने अनवरत 25 सालों से मुझे इतना प्यार दिया, इतना अशिरवाद दिया, इतना स्नेह दिया, जिसके वज़ा से मैं आज इस मुकाम पे पहुँचा हूँ और ऐसी उपाधी मिली है, जो मेरे जीवन में बहुत आभी स्मर्णी है, अतुल्य है, अद्भुत है जिन्जा जी, खेशारी के बड़े ही करीबी मने जाते हैं, आप करुम की बच्चे का मुझे भी है, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे? मैं शुक कामनाई देना चाहूंगा, और ये जीवन का रस्म है, मुंडन का एक रस्म होता है, जब बच्चा पैदा होता है, तो पहले बार उसका बाल काटा जाता है, और ये बड़े धूम धाम से मनाई जाता है, हम लोगों के तरब तो बहुत हरसो लास के साथ मनाई जात है, बलकि कुछ छेतरों में तो ऐसा भी होता है, कि उसको जितना शादियों में खर्च किया जाता है, जितना ताम जाम सादियों में रखा जाता है, उतने मुंडन में भी रखा जाता है, उपनेयन संसकार भी होता है, उसमें भी ऐसे ही कर्च करते हैं लोग, ऐसी हरसो लास से साथ मनाते हैं मेरी हारदिक शुब कामनाएं हैं बच्चे के साथ मेरे भतीजे के साथ और खेसारी जी के नाम को जितना खेसारी जी ने अपने पिता जी के नाम को रोशन किया है उससे ज्यादा खेसारी जी के नाम को इस्टेज प्रोग्राम किया हो, संघर्ष किया हो, और गाउं गाउं घुम घुम के, जो वहां की मिट्टी का संगीत चुआ हो, जिसने उस संगीत को जिया हो, उसके साथ आप जब फिल्म करते हैं, तो आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है, और मैं पार्टीकुलरी बहुत म मज़ा भी आता है, जिब हमेनत करते है जब हमको कहीं कुछ काहीं टफ कंपटिशन मिलता है, हमको जब एकदम ऐसा चैलेंज मिल जाता है कि आपको ये करना है, और उसमें हमको और पिसना पड़ता है, मज़ा आता है काम करने का, जब जब उर्जा मिलती рाती है जब इना, इतनी भी फिल्में बोजपुरी की 2018 में रिलीज होंगी वो मैं पर्मात्मा से प्रार्थना करता हूँ कि सारी हीट हों सबका रोजी रोटी चले हमारी संस्कृती फले फूले हमारा कल्चर हिंदुस्तान नहीं बलके इविश्व में परसिद्ध हो हमारी भाषा को लोग समझे ताकि हम भी अपने राष्ट के लिए अपने देश के लिए कुछ कर सके साहित्यक रूप से संगीत के रूप से पूरी टीम को अपने दिल से धेर सारी सुप्चामनाय देता हूं और धेर सारी बदाईया देता हूं कि यह फिल्म जिस तरह से आज मोरत हो रही है उसी तरह से यह फिल्म सक्सेस हो बने और अच्छी बने और लोगों को इसको देखने में मजा आ है मैं इस फिल्म में कुछ कर नहीं रहा हूं मैं तो आइसा गेस्ट चुकि मोरत हो रहा है कुनाल जी हमारे बहुत अच्छे परिचित हैं बहुत अच्छे बड़े स्टार हैं इस इंडस्टी के चुकि हम इस इंडस्टी से जुड़े हुए हैं काफी सालों से हम लोग काम कर तो हम उनको सुपकामनाय देने आये हैं और मेरी यही सुपकामनाय है कि जिस तरह से उनके लड़के इस फिल्म में काम कर रहे हैं और काफी अच्छे एक्टर है तो मुझे ऐसा लगता है कि फिल्म डेफिनेटली बहुत अच्छी बनेगी और लोगों को इसको देखने में मसा दंगल पे और दूसरा एक नया शो हमारा शुरू हुआ है इस रात की सुबह नहीं वो भी दंगल पे दस बिज आता है उसके इलावा कुछ भुचपूरी फिल्में चल रही है मेरी एक फिल्म अभी रिसेंटली रिलीज हुई है बिंगॉली में हम हर लैंग्विज में फिल सब्सक्राइब के लिए तो मैं आपने सभी दर्शकों को सभी शोताओं को आप लोगों के माध्यम से ठेर सारी सुबकामनाएं होली की देना चाहता हूं और मैं चाहता हूं कि होली जो है आप लोग कृपया जो है सेफ खेले अच्छे से खेले और उसका आनंद लेकी खेले इस फिल्म के बारे में मैं बहुत एक्साइटेड हूं कि मैं भी कर रही हूं काफी फिल्मों में ठकुराइन बनी हूं लेकिन पहली बार इस में पंडिताइन बनी हूं मुझे बहुत खुशी हो रही है सजना साथ निगा मतलब कुछ अलग हट कर है और लेकिन अपनी अच्छा लग रहा है मतलब इस फिल्म को सजना साथ निगा इस फिल्म को बहुत बहुत बदाई देती हूं इस फिल्म के डारेक्टर पर्डूसर जी और जो जो इसमें काम करते हूं को बहुत-बहुत कंग्राइच करती हूं और जहां तक कहा गया है कि ये परिवारिक फिल्म है तो मैं तो यही कहूंगी कि परिवारिक फिल्म कौन नहीं देखना चाहेगा और ऐसी फिल्मों की जरूरत है हमारे समाज को तो बहुत-बहुत-बहुत-बधाई इस अभी तक मैं कनफर्म नहीं उसमें मुझे संजे भूशन पट्याले जी यहां इंवाइट किये हैं और मैं इस पिक्चर के मतलब बढ़ाई देने के लिए आई हूं हमारे पोडूसर डारेक्टर जितने एक्टर है और टीम समको मैं बढ़ाई देती हूं अदला कर यह पिक्चर अच्छा से कंप्लीट हो और अ अच्छा लग रहा है थैंक यू तो अगाना इस फिल्म में कहा रहा है पहले पने नाम के साथ लुट के लिए फिल्म जो ना होतियार हुआ सवी के बीच में या पूरा भुजपुरिया स्रोता के बीच में एक सुद्ध परिवारिक और मनरंजक फिल्म जोना के माध्यम से परिवारिक फिल्म जाय जोना के परिवार का हर सदस्य देखे वही के देखते हुए यह को गीत हम जोनके मुख्य गीतवा टैटिल सांग से मगोले वणी साथ निवहिया सजनवा हमार जब तक गंगा जमुना में बहत रहे जलधार सजनवा साथ निवह हमार सजनवा साथ निवह हमार जब तक गंगा जमुना में बहत रहे जलधार सजनवा साथ निवह हमार सजनवा साथ निवह हमार सब्सक्राइब सम्मत पर धन्वा के खेत में असो फुकाई ये भाई सम्मत पर धन्वा के खेत में असो फुकाई ये भाई चाचा पीहें भांग ठंड़ाई अफगुआ खुब गवाई ये भाई तसम्मत पर धन्वा के खेत में असो फुकाई ये भाई पूरा भोजपूरी वाशी के पूरा देश के हर स्रोता के शुब कामना देता नहीं कि रोह सवे होली बढ़िया से मनाई और खोब मस्ती करी होली में धन्यबाद साथ लिवया सजनवा हमार देशम करी राज और मेरी बहुत सरह कामना है और कोनाल चीच को बहुत सारे शुब कामना है और अकाश जी का जिसे केरेंस टार्टी हूँआ है। तो मेरी देर शुब कामना है बहुत महनती है और मैंने काफी फिल्में जो मैंने गाने की हैं आकाइजी के साथ में तो सेट पर जाओ तो सुनने में भी आता था कि बहुत महनत करते हैं एक्शन हो, फाइ, डांस हो, वो महने से नहीं कत रहते हैं, तो ऐसे लोगों का आगे बढ़ने का हागा है, और मेरी डेर सारी शुप्तामना है पूरी टीम के साथ, अरे बहुत बार, डांस में तो नहीं हुआ, लेकिन मेरी इच्छा है, कि एक गाना ऐसा हो, जिसमें में उनक केना चाहिए, बहुत सारे पूनाई आप इच्छा है, उनके लिए तो शब्द नहीं है, मेरे पास, सिवित्ता बोला चाहूंगे कि इंडस्ट्री में कुछ लोग ऐसे हैं, जिनके लिए दिल से इज़त है, और वो दिल में हैं, जिसमें कानू जी हैं, कुनाल जी हैं, और आज अगर मैं मुरत में आई हूं, तो सिफ कुनाल जी की वज़े से आई हूं, मेरी डेर सारी शुब कामने देने आई हूं, और ऐसे ही फिल्में बनती रहे, एक के बाद एक, जैसे आप लोगों ने भी सुना, कि अगर उन्होंने खुद बोला कि डालोग दब बोलने बोल और ना ही कोई ले सकता है, मैंने कहा ना कि उनके लिए कहने के लिए हमारे पाद शब नहीं है, वो हमारी सोच ते बहुत उपर है, और उन्होंने जो नाम बनाए, जो इद्धत बनाई है, मुझे नहीं लगता कि कोई दूसरा ये कर पाएगा. होली आ रहा है, सेमा जी कितनी तैयारी कर चुकी है? होगी और अपने दर्शोकों को और अपने ओडियन्स को पूरे कलर में रंग बिरंगे करने वाली हूँ. कापी तारिख कर रहे हैं, आपकी सेमा जी क्या कहने चाहिए? मुझे तो इस सबसे परने रोहिद जी पंकर जी को धेर सारे शुप कामना है, और मैं बहुत खुश हूँ कि कुनाल जी उपर से आकास जी दोनू, कुनाल जी को मैंने बहुत नचाया बहुत पहले, और आज उनको उनके बेटों को नचाहूँगा, आकास जी को, बहुत सिमा जैसी पेटी पैदा हो, इसे तो अपने हर जगा सिमा जी को नचाया लगी कभी ऐसा हुआ है कि सिमा जी ने आपको नचाया हूँ, इस जनम में तो हो भी नहीं सकता है, मैं पहले खुद तो नाचलू, आहां नचा सकती वो कब, जब मैं इसके शादी के लिए लड़का बहुत प्यार करता है, हमारा ओडियंस बहुत लाइक करते हैं, तो हम भी चाहेंगो कला कार है, कला कर को कभी कला रोकना नहीं चाहिए, उजब तक जिस दिन बोले गया भी आप कर दीजी बस उस दिन करते हैं कि तैयारी में पूरे है, होली की लिए ठेज सारे बधाईयां अभी को और होली ऐसा तेवार हमारे हिंदुस्तान में उस दिन तो बच्चे से बुड़े तक इंजॉइमेंट कटर मैं हर साल होली में इलाबा जाता तरह लिए इस साल नहीं जा पाऊंगा क्योंकि एक तारी से मेरा बॉर्डर का शूटेंग है राइपूर बहुत सालों के ब इस फिल्म का सहने माता हूं हमारा जो में उदेश्य है इस फिल्म को बनाने का वह बोच्पुरी संस्कृती जो खो चुकी है उसको पुल्हा जीवित करने का हमारा उदेश्य है और आशा है कि हम अपने इस उदेश्य में बिल्कुल सफर नहीं मैं SRD के महराश्रा सही हूं लेकिन मैं भोच्पुरी पिचर में ये जो आज का जो थीम है ये पिचर का सजनवा साथ नी भाया में इतना बढ़िया थीम है ताकि ये थीम को पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं और पूरी आशा है कि ये पिचर पूरे वर्ल्ड में प्रमोशन हो जाए इसका कि जब मुझे लगा आज कल हम भोच्पुरी पिचर देखते हैं तो सिर्फ देखने के लिए अच्छे लगते हैं घर पे जाने देखने जा रहा हूं यह ऐसा लगता है कि जो एक जमाने में भोच्पुरी का नाम था जो आज भी हिंदी पिचर में उस भाशे को यूज करते हैं लेकिन डायलोग के इसाफ से यूज करते हैं लेकिन यह पिचर जो है परिवार के साथ में कभी ना भूले यह इसा पिचर है इसके लिए बहुत अच्छा लग रहा है प्रजेंट प्रजेंट अबेस्ट लीजिनल लेंगविजेश इन आवर सोसाइटी विद गुड मार्ण देख सब्सक्राइब इस मापितनामरा प्रडॉक्शन के नेचे बनने वाली मूवी यह पूरी भौशपूरी संसकर्ती को जागरित कर देगी दो बारा से जैसे कि कहते हैं कि बहुत पूरी संसकर्ती जो है गाया भोचु की थी मूवी से जैसे भाई साब ने बोला अभी उसके बिहाब पर यह प नमस्कार बहुत खुशी की बात है कि आज फिल्म साथ निभईय संजनों हमार के मुहरत हम लोग पहुँचे बड़ा अच्छा लगा मैं अपने भाई प्यारे दोस्त आकास को बधाई देता हूँ कि फिल्म सुपर डूपर हिट हो और माता रानी उनको आगे बढ़ाये पानी जी है जिनकी फिल्म मैंने घात किया अभी तो रिलीज पे है बाकी परहार हम लोग करने जा रहे हैं घात एक ऐसी फिल्म है परवारिक है एक्शन है इमोशन है सब कुछ है इंटर्टेन्मेंट है पूरी फिल्म रिलीज हो रही है हमारी फिल्म होली के सेकेंड वीक में जी सबसे पहले हम द्रसक रुवा सभे रुवा मेडिया सब सुरोता जितने भी लोग देखता होकरे सतेंदर सिंग के नमस्कार बा हमारा हल्बानी होली फिल्म लेके आपन घात रुवा सभ आशिरबाद प्यार दी और एतना अच्छा रुवा अशिरबाद और प्यार हमारा के दी कि हमने के फिल्म आच्छा सुपर डूपर हीट हो बहुत बहुत हर्दिक शुविक्षा देना चाहता हूं कुनाल जी को जो की मेरे सभी मित्र है आकाज जी को जो इतनी अच्छी पिच्छा करने जा रहे है आए बेशेम आल दे बेस्ट के आगे फ्यूचर में और अच्छी पिच्छर भी करे अच्छी पिच्छी जगत जिसे हम अभी टॉलीवूट कहते हैं आज के टाइम पे बहुत से हम चेंजिस देख रहे हैं एक अच्छी कॉलिटी मिल रही है और मूरत बूरत भी अभी अच्छी का से होने लगे जैसे पिच्छस के लिए जैसे कि घाच का तो मैं प्रोडूसर हूँ प्लस अभी मेरी प्राहर मूवी आ रही है जिसमें मैं खुद को लांच कर रहा हूं जिसमें मेरे साथ गॉडव जा है, सतेंदर है, रवी जी है, उसको पपुकन्दा जी प्रोड्यूस को आपना डिरेक्ट कर रहे हैं. यह पेली बात तो यह पच्छ के जितने भी लोग हैं वो पुरी उनिट को मुबारक देना चाहूँगा और आकाष ब्याद को ओल दे पिच्छा के लिए और अच्छी बॉक्स ऑफिस में अच्छा धमाल करें तो अल्दे बेस पुरी उनिट को यह पिच्छा के लिए मेरी बोचपूरी पहली पिचर करने जा रहा हूँ जिसका नाम है घात और घात में मैं है सेकंड विलन हूँ तो मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ वह पिच्छा के लिए और मैं अपने आपको एक नए रोल में देखने वाला हूँ और कई ना कई में सेकंड बोचपूरी पिचर भी मैं बहुत जल्दी शूट करने वाल हूँ जिसका नाम है प्रार तो इसके लिए भी मैं बहुत मैनत कर रहा हूँ और होप अच्छा करूँ मैं वह पिचर में